तोड़े आम डिसकसिंग जिम बॉल अक्टिविटी एक्टिविटी वन में क्या किया है मैंने बहुत दूर पे ट्वाइस रखती है इसको जिम बॉल पर रोल होके जाना है और ट्वाइस को उठाके आना है और उसको बासकेट में डालना है जैसे हम छोटे बच्चों को वील 2 रогते हैं, इसको रिंग को एक कों से दूसरे कों में transfer करना है, एक बधर right hand से करना है, फिर उसको left hand से करना है, तो इस तरीके से मिड्लाइन crossing भी करवा रहें और pro- perceptive task है, अगर बच्चा hand down करता है, तो उसको redirect करना है कि आपको hand पे ही pressure लेना है, तो बच्चे अपने दोनों हाथों के पर प्रॉपर प्रेशर ले रहे तो उसका प्रोप्रेश्थ इंपूट मिल रहा है उसे प्रोपर प्रोप्रेश्थ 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 प्रोप्रे दोनों activities simultaneously हो रहा है और बच्चा का एक बार left hand से उठा रहा है एक बार right hand से उठा रहा है तो उसका midline crossing भी हो रहा है take a time like बच्चा जो भी अपना time ले रहा है जितनी भी speed से करें उसको allow करो not make him make hurry hurry it's okay do in your pace do it your style थोड़ा पाथ वो इधर दर अपनी mischief से करें इटस अलाओ ने तो अलाओ दा चाइड सम्वेर कि sodate वो जो भी activity करें वो खुश-खुश हुके भी करें इस activity में वो जो उसने pull noodles उसके cup के उपर रखे हैं वो वापस basket में डाल रहा है तो यह बहुत यह जिंबॉल आपके घर में होती ही है पेपर cup लेके राज हो कोई भी object रख सकते हो जिसको बच्चे से कह सकते हो कि पेपर cup के उपर रखे अगर बच्चा उसको successful कर रहा है तो अपि टॉंग दे दो कि टॉंग से उठाक इठाके रखो तक हमारी gross motor और fine motor और vestibular सारा को simultaneously हमारी activity एक ही में ही perform हो रही है तो this time the child will be relaxed happy and getting the sensory input simultaneously okay तो यह बहुत ही अच्छी activity है next way मैंने यह बस cross crawl कर वा रही हूँ मैं इसके सामने बैठ यह हूँ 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 और मैं जैस direction में cross crawl कर रही हूँ यह भी simultaneously मेरे साथ हो कर रहा है तो like this you can do जिम पोल अक्टुटी थेंक यू सब्सक्राइब मैं